नमस्कार दोस्तों मेरे यूटूब चैनल में आप सबका फिर सेक पर सोगत है जैसे की स्क्रीन पे देख पा रहे हो यह बुल ट्रेडर्स करके हमारे यूटूब चैनल है इसमें बहुत सारे लाइव ट्रेडिंग प्लस इंपरमेशन भरे वीडियो अल्डेडी अप्लोडेड की लिए लिए थे तो उसको भी ज़रूर ज़्ाइन कर सकते हो तो आज हम डिसकर्शन करने वाले की कल मार्केट काहां पर मोमेंटम कर सकते हैं काल तेलिग्रहम में काल्स दे दूंगा फ्रियो आप्व को सखते हो तो दोस्तों देख सकते हो आज का जो momentum था market ने जो momentum किया वो बहुत ही volatile plus sideways था reason यही था कि दोस्तों कल market में एक बहुत बड़ा fall हो चुका था मैं अगर आपको यह दिखाना चाहूं तो सबसे पहले मजे zoom out करना बड़ेगा दोस्तों कि यहां पर देख सकते हो market में यहां पर 1200 पॉइंट के असपास फर्स्ट थर्टी मिनिट के अंदर ही फॉल हो चाहता है तो आज हमें फिक्स पता था कि निप्टी और बैंग निप्टी दोनों में यह मोमेंटम हमें देखने के लिए मेला फर्स्ट 15 मिनिट का जो कैंडल है पूरा हैमर पैटन बन चुका था और प्रिवेस डे का जो स्विंग लो था उसके आसपास इसने फर्स्ट 15 मिनिट के अंदर ही सपूर लेके एक हैमर ट मोमेंटम होगा वो स्लो एन स्टेडी होना चाहिए उसके लिए मार्केट हमेशा बायर के जोन में उपन होना चाहिए तो डिसकेशन करते हैं कि कल कहा पर ओपनिंग होने के बाद मार्केट कहा पर मोमेंटम कर सकता है तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मार्केट रिवर होता है तो हमें फिर से सेलिंग साइड प्रेशर देखने के लिए मिल सकता है और यह जो स्विंग लो बना चुका है मार्केट 32,350 के असपास यह नीचे की तरफ ब्रेक हो सकता है उसके लिए लेकिन मार्केट फ्लाइट ओपन होना चाहिए अगर मार्केट कल बहुत बढ़ा होता है मतलब 300-400 पॉइंट के असपास ग्याप उपन होता है तो यह प्रिवेस डे का मतलब आज का जो क्लोजिंग प्राइज है उसके आसपास सपूर्ट ले लेगा और ओलाटाइल प्लस साइडवेज मार्केट देखने के लिए मिल सकता है और अगर डाउंसाइड तो दोस्तों मैंने जैसे यहां पर आपको बताए कि बैंक निप्टी होल्ड करा था लेकिन इफ्टी-50 उपर की तरफ मोमेंटम उसने करना स्टार्ट के दिया था तो यहां पर देख सकते हो क्लियर ली दिख राए कि फिर्स में 15 मिनिट का कैंडल यहां पर सेम बनाया चु तो यह विदिन रेंज पूरा मोमेंटम दिन बर मार्केट में रहा तो कल निप्टी कहां पर उपन होने के बाद कहां पर जा सकता है ध्यान से सुनियेगा दोस्तों अगर लास्क 15 मिनिट में हमने बैंक निप्टी की मोमेंटम देखी तो वहां पर विदिन जोन थी लेकिन Nifty की momentum देख सकते हो, यह जो support zone, मतलब यह जो बाहर का zone है, उसके बाद breakout मिला है, दो candle यहाँ पर green देखने के लिए हमें मिल सकती है, last की दो candle में strong bullish momentum था, लेकिन उसके पहले एक selling moment होने के कारण, मैंने बता दिया कि जबी भी market में fall होता है, तो उसके बाद market सीधा उपर नहीं not down भी कर सकते हो, आपके लिए beneficiary हो सकता है, तो कल अगर market यहाँ पे flat open होता है, मतलब 14,700 के आसपास अगर open होता है, 14,700, 760, sorry, 660 के आसपास, मतलब यह 50 से 60 point के अंदर कही भी open होता है, तो हमें एक upside momentum देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन यह उपर की तरफ पहला resistance बनके आ लेवल halt करता है, फर्स्ट आप में तो हमें और upside momentum देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन मैं फासली उपर की तरफ momentum नहीं expect कर रहा हूँ, अगर market को उपर जाना है तो slow and steady जाना परेगा, तब ही वो sustain हो सकता है दोस्तों, लेकिन अगर कल market बहुत बड़ा gap up होता है open, मतलब अ नीचे जाना है, तो सबसे बहतरीन price कहाँ पे होगा, मतलब कहाँ पे open होने के बाद market stick moment कर सकता है, और fast forward नीचे हो सकता है, तो यह जो देख रहा हो price, मतलब 14,650 के आसपास, कही भी market open होता है इस region के आसपास, या थोड़ा सा इस के नीचे 30-40 point, तो हमें नीचे के level देखन के लिए level कल मिल सकते है, लेकिन उसके लिए क्या होना पड़ेगा, थोड़ा gap down open होना पड़ेगा, और अगर market कल gap down open होता है, बहुत बड़ा gap down open होता है, 150 point के आसपास, मतलब 14,500 के आसपास market gap up open होता है, तो price section देखे हम trade कर सकते है, सारी चीज़े में कल आपको telegram के उपर दे दूंगा, वहाँ पर आप जोइन करके trade कर सकते हो, अगर मेरा analysis आपको अच्छा लग रहा है, तो वीडियो को लाइक कीज़े, चैनल को subscribe कर सकते हो, comment भी कर सकते हो, हम आपको वहाँ पर पूरी तरह सहयो करने की कोशिश करेंगे, तो वीडियो को इन तक देखने के